रियालिटी शोज को लेकर वैसे ही बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं और बहुत सारे ऐसे मामले भी सामने आए हैं जब ये प्रूव हो गया कि रियालिटी शोज में फेक एमोशनल कहानिया, फेक कंटेंट दिखा कर टी आरपी बतोरनी की कोशिश की जाती है ऐसे में एक आक्ट्रिस जो पहले सिंगिंग करती थी वो भी एक रियालिटी शोज का हिस्सा बन चुकी थी उन्होंने इन रियालिटी शोज का भांडा फोड़कर रख दिया है और बताया है कि आखिर इन रियालिटी शोज की सच्चाई गया है पर आपको बता दें कि स्क्रीन पर जो कुछ दिखाया जाता है रियालिटी शोस की सच्चाई उससे बहुत अलग है यह अक्ट्रिस मिर्जापूर में काम कर चुकी है इनका नाम है अमिका शेल अमिका शेल बताती है कि पहले वो सिंगिंग किया करती थी लेकिन एक टाइम के बाद उन्होंने सिंगिंग करना ही छोड़ दिया 9 साल की उम्र में उन्होंने बता और सिंगर के रूप में लिटिल चैंप्स नाम के शो में हिस्सा लिया था और वहां से उनको इन रियालिटी शोज की असलियत पता चली रियालिटी जैसा इन शोज में कुछ नहीं होता है अमिका कहती है कि रियालिटी शोज के कंटेस्टिंस समय के साथ धूल में कहीं गायब हो जाते हैं मुझे इन reality shows की असलियत पता है मैंने Indian Idol Voice of India जैसे reality shows में पार्ट लिया है इन shows में contestants आते हैं, popularity बटोरते हैं और उसके बाद गायब हो जाते हैं इसका कारण ये है कि इस तरह के shows बहुत ही जादा फर्जी और scripted होते हैं ये उतने असली होते ही नहीं है जितना कि टीवी पर दिखाया जाता है सिर्फ drama होता है जिसके बूते हमें views मिलते हैं अमिका कहती है कि reality shows में सिर्फ contestants की personal life दिखा कर सहानुभूती बटोरने की कोशिश की जाती है शो शुरू करने से पहले ही ये लोग contestants की आर्थिक इस्तिती उसके पारिवारिक मामलों की अच्छे से research कर लेते हैं और आपके selection में ये सब चीजे बहुत जादा माइने रखती है फिर उन बातों को शो में मिलाया जाता है इन परिस्तितियों को दिखा कर contestant को जादा vote मिलते हैं और फिर उसी को promote किया जाता है और सबसे बड़ी बात शो खतम होने के बाद तो जो judges throughout shows के इन contestants को promote करते हैं उनको भी इन लोगों से कोई लेना देरा नहीं होता है सीजन खतम हो जाता है उसके बाद इन contestants को कोई पूछता तक नहीं सबसे बड़ी बात judges throughout show के दौरान अपने favorite contestants की तारीफ करते नजर आते हैं उनको praise करते नजर आते हैं लेकिन एक बार show खतम हो जाता है उसके बाद उन्हें अपने ही बोले हुए ये शब्द पता नहीं होते हैं याद नहीं होते हैं और ये लोग पूछते तक नहीं है पहचानने से भी इंकार कर देते हैं अमिका ने तो ये भी कह दिया कि इन reality shows में जो single participate करते हैं उनका कोई future नहीं है हाँ state level पर उनको लोग जरूर गवाते हैं और कुछ shows मिल जाते हैं और तो और जिन contestants को vote मिलते हैं जो बहुत जादा popular होते हैं उन्हें भी आगे filmmakers consider नहीं करते हैं अमिका ने कहा कि मेरे साथ भी ही कुछ होने लगा था इसलिए मैंने तब singing को एक बार पीछे हटा कर अपने आपको और evolve करने की कोशिश की और web series और tv shows में काम करना शुरू किया